हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ पिजिस और आप देखरेंस इंडेटिव चैनल सो फ्रेंट्स आज में आप लोगों को दिखाऊंगा के एम आई एउन में आदे में जो अपडेट मिला है उस अपडेट में हम लोगों को ए आई फीचर्स देखने को मिल जाता है यानि के आप कैसे तो मैरे पास है एक एम यान का फोन स्क्रीन को यानि कि अच्टिन्स करेंगे और करेंगे कि कैसे हम तर्हों करें तो देखिए सबसे पहले देखिए यह मेरा फोन जो है मैंसलिप मुड कर देता हूँ अभी देखिए मैं इसको जैसे ही अन करता हूं मेरा फेश देखिये यह उपन हो गया ठीके वापस से लिए ठीक है मैंने कुछ भी नहीं किया यह मेरा फेर फेस लोकेट करते ही यह अपने आप ओपन हो गया तो भी कैसे करते हैं चलिए बीना टाइम गवाए देख लेते हैं कि यह तो देखिए सबसे पहले तो अपको अपको सेटिंग्स पर जाना होगा कि के सेटिंग्स में जाने के बाथ है यहां पर अपको Vegशन पर जाना होगा इसके बाद यहां पर देखिए स्मार्ट लॉक काई के एक option से ठीक है स्मार्ट लॉक बोल के option से वहाँ पर क्लिक करना होगा उसके बाद आपका जो पैठल है वह आप दे दी चाहिए यहां पर इसके बाद यहां पर देखिए बहुत सा option आजाता है तो हमें इन में से अब फेस में जाना है तो यहां पर मेरा पहले से फेस मेरा सेट किया हुआ है तो मेरा फेस पहले से यहां पर लोकेट किया हुआ है ठीक है तो आपको फेस यहां पर लोकेट करना होगा अगर आप नए हो तो जैसे इंप्रूट करते हैं तो यहां पर देखिए option आ जाता है तो यहां इस देना आप तो वह अपने आप लोकेट कर लेगा ठीक वह करने के बाद आपको एक एप्लिकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा वह एप्लिकेशन आपको प्लेकेशन में मिल जाएगा और आप Google से भी शार्च कर सकते हो तो आपको उसके लिए प्लेस्टोर में जाना ह पर आपको सार्च करना होगा आटो इन्पूट तो देखिए पहले वाला यह जो ऑफ्शन से ऑटो इन्पूट कहके यह जो एप है इस एप में आपको क्लिक करना होगा पहले से मेरा यह इसलिए मैं बश्कुर्ण करूँगा और अप्शन दिक्वांगा तो देखिए यह पर एक option से use for free ठीक है तो आपको यह जो option से auto and dismiss keyboard तो इस पे आपको क्लिक करना होगा और यह वाला option जो है यह आपको on कर देना है ठीक है तो मैंने यह on कर दिया जैसे ही आप on करोगे तो आपको यह वाला option भी on करना होगा ठीक है एनाबल यह एनाबल है मेरा पहले सी capabilities and enable तो इसको enable करने के बाद ये आपको enable करना होगा इसके टैप करने के बाद ही आप enable कर सकते हैं ठीक है तो यह दोनों options enable करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है बस यह से exist हो जाना है अपना phone जो है वह हाथ में लेजिए और इसको power button को लॉक किजिए और बपस से पाउर बटन दवाई यह और अपना फीज दिखाई है बस दिखिए यह अनलग हो गया फिर से देखें बहुत ही क्वीक हो रहा है बहुत ही अच्छा है यह वाला options आगर आप on करते हैं तो MI-EA on में आपको वह वाला features देखने को मिल जाता है ठीक है तो अगर यह वीडियो पसंद आए तो like, share and subscribe जरूर करना और अगर आप नए हो बिल आइकन को दबा देना तक कि आने वाला वीडियो सबसे पहले आप देख प्रिसकों थैंक यू सो मुछ पर वाचिंग पार वाचिंग भीडियो तो